लेकिन आसाम में मेरा कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, मुझको कोई मुसलमान एंटी मुस्लिम सोचता ही नहीं।
तो फिर धुबरी का धुबरी का चुनाव जीतना क्यों नहीं चाहते?
देखिए, धुबरी का चुनाव इज अ प्रॉब्लम। मैं अगर बोलो कि जीतना चाहता हूं, लेकिन मैं जीत पाऊंगा क्या? तो मैंने पॉलिटिक्स सीखा हूं which is real, which is practical. मैंने बोला हूं कि अभी धुबरी में चुनाव जीतने का मेरा सिचुएशन नहीं है, तो why should I put my resource there?
यानी कि प्रैक्टिकलिटी यह है कि मुसलमानों को वोट नहीं चाहिए।
नहीं, बाकी जगह नहीं। देखिए, आसाम में तीन मुसलमान लोगों का सीट है वेयर मुसलमान are in majority, Nagaon, Karimganj, Dhubri. I am saying that I have a chance of winning in Nagaon and Karimganj, but not in Dhubri.
क्यों छोड़ रहे हैं? हंड्रेड परसेंट
छोड़ो ना, थोड़ा तो चाहिए ना, सब में दोस्ती बना रहना चाहिए।
कांग्रेस से भी,
कांग्रेस से भी, कांग्रेस का जो उम्मीदवार है वो तो नहीं, ब्लू ब्लड वाला से मैं दूर रहता हूं।
राहुल गांधी से फिर दोस्ती क्यों नहीं कर लेते?
मेरा एक सिस्टम है, इसलिए हमारा रहन पहन खाना उना सिस्टम थोड़ा सा मेरा अलग है। मैं ब्लू ब्लड वाला से नहीं सकता हूं।
क्यों? वो लोग क्या अलग चीज खाते हैं?
कल्चरल प्रॉब्लम है, कल्चरल प्रॉब्लम है।
क्या कल्चरल प्रॉब्लम है, समझाइए तो सही।
देखिए, जो लोग सेल्फ मेड है उनसे बात करने का एक अलग अंदाज होता है। आपको जैसे you are a self made journalist, तो आपका साथ मैं जब बात करता हूं I talk with respect कि ये सेल्फ मेड है। जो अगर आपका बेटा आपका ही कुर्सी में because she is your, he is your son बैठ लेता है, तो मुझको हर बार आपका याद आते रहेगा। जब भी मैं वो मुझको क्वेश्चन करेगा, मेरा याद उनका नहीं आएगा, मेरा हुआ याद नाविका जी का है, नाविका जी का आएगा।
तो राहुल गांधी को देख के किसका याद आता है?
पूरा गांधी का आते हैं, start starting from Motilal Nehru, Jawaharlal Nehru, Feroz Gandhi, किसका किसका याद आते हैं, कंफ्यूज हो जाते हूं मैं किसका साथ बात कर रहा हूं।
तो आ, उनका कुछ कॉमनैलिटी रखता है राहुल गांधी में, छवि दिखती है उनकी?
मैं I think मैंने बाकी गांधी से बात करने का मेरा सौभाग्य नहीं हुआ, लेकिन सोनिया गांधी और राहुल गांधी में कॉमनैलिटी बहुत कम है, ये मैं बोल सकता हूं,
बहुत कम है।
बहुत कम है, ना कि बराबर है।
क्यों?
सोनिया गांधी जब पार्टी चलाया, कम से कम उनका एक ग्रुप ऑफ पीपल था जिसका एडवाइस लेके और सोच समझ के पार्टी चलाया। लेकिन राहुल का पार्टी चलाने का जो सिस्टम है, आपने जो डिक्टेटरशिप का बात बोला है, जो भी आप बोलते हैं, और everything fit on to him.
वो डिक्टेटर है?
वो कुछ मतलब उनका अंदाज और मूड ही अलग है। कोई लोग बड़ा बड़ा लोग उनका पास जाने के लिए डरता है। हम बोला भाई क्या है, चला जाओ, बात पूछ के आओ। बोलते नहीं नहीं, संभव नहीं है, इनका मूड क्या है क्या नहीं है। लेकिन हम जब अमित शाह का घर का अंदर जाते हूं या मोदी जी का पास रहता हूं, हम तो उनका मूड का हमें अंदाजा नहीं लेना है, मूड हमेशा खुश रहेगा, मालूम है। लेकिन इनको लोग, कांग्रेस का लोग भी जाते हैं मूड का एक पैरामीटर ढूंढ के कि ये पैरामीटर ठीक है, अभी जाना जा सकते हो।
और राहुल गांधी जब कहते हैं कि हिंदू धर्म में एक शक्ति है और हमारी लड़ाई उस शक्ति से है, फिर बाद में क्लैरिफाई करते हैं कि असुरी शक्ति, where is he coming from?
देखिए, देखिए, शक्ति को आप असुर से क्वालिफाई मत कीजिए, गलत बात ये भी बोल रहे हैं। हमारा हिंदू धर्म में शक्ति हमेशा मां कामाख्या ही होता है, शक्ति मां का प्रतीक होता है। शक्ति में कोई असुरा शक्ति नहीं होता है। शक्ति is Shakti, Shakti is a positive connotation. अभी तो असुरा शक्ति बोल के फिर वो जब पहले गुनाह किया था, अब यह दूसरा गुनाह कर रहे हैं ना। मां इज मां, दैट मां कैनॉट बी ए निगेटिव मां। तो हमारा हिंदू धर्म में Shakti is a positive word, Shakti symbolise motherhood, Shakti symbolise creation, Shakti symbolise your continuity, vitality. तो उसमें आप असुरा लगा के इसको आप निगेटिव वर्ड नहीं बना सकता है। जैसे मां का सामने कुछ भी लगा के आप कभी भी मां को निगेटिव नहीं बना सकते हो।
तो आपको लगता है कि राहुल गांधी इस बात को समझते नहीं?
ज्ञान कम है, ज्ञान कम है।
फेवरेट अ, मैं अ, कुछ आपके पुर, अ, पुराने स्टेटमेंट्स आपको सुनवाना चाहती हूं जो आपने चाइल्ड मैरिज पर किए हैं।
हाँ,
आपने अपने असेंबली में क्या कहा, पहले आपको सुनवाती हूं, फिर सवाल पूछूंगी।
आप लोग सुन लीजिए, असम में चाइल्ड मैरिज नहीं होने दूंगा जब तक मैं जिंदा हूं। हम होने नहीं दूंगा जब तक, जब तक, जब तक Himanta Biswa Sarma जिंदा है, तब तक असम में चाइल्ड मैरिज नहीं होगा।
বহক বহক বহকচোন। আৰে বহক না, আপোনালোকে বহক, আপোনালোকে বহকচোন, আপোনালোকে বহক।
ये आप सुन लीजिए, मैं आप लोगों को पॉलिटिकली चैलेंज करना चाहता हूं।
এই আইনখন ছাৰ এমেণ্ডমেণ্ট কৰাৰ যুক্তি আছিল, এমেণ্ডমেণ্ট কৰি ইয়াক প্ৰিভেণ্ট কৰিব পৰা গ'ল হয় ছাৰ, কিন্তু ইয়াৰ ফলত আৰু হাৰাশাস্তি হ'ব।
2026 सन का पहले मैं ये दुकान बंद कर दूंगा।
ইয়াৰ।
आप बहुत गुस्से में थे जब ये कह रहे थे। और एक स्टूडेंट का भी अ, सवाल है कि आप अ, मुसलमानों के इतने खिलाफ क्यों रहते हैं?
देखिए, ये मैंने खिलाफ में बोला। सबसे ज्यादा पीड़ित है मुसलमान का बेटियों। आप देखिए, आज आप थोड़ा सा ओवैसी और मेरा बाद में आप थोड़ा सा डिफरेंशिएट कीजिए। ओवैसी बोलेगा कि लेट ये जो बच्ची शादी करते हो, दो तीन बीवी होते हैं, ये हमारा कल्चर है, इसको आप टच मत करो। लेकिन हमारा संविधान और हमारा जो सरकार है ये सबका है, या तो आप वोट दिया नहीं दिया फर्क नहीं पड़ता है। एक अगर 11 साल का बच्चा मां बन जाते हैं, Then how can you be chief minister of that state? He is also your citizen. तो ये स्टेट में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा गया है कि मुसलमान बेटियों को एक CM, because he is a Hindu, he cannot take care of her. तो मैंने क्या किया हूं, हमने चाइल्ड मैरिज बंद किया। अभी हमने निर्णय लिया हूं कि मुसलमान नहीं, सारे बेटियों को शिक्षा देने का जिम्मेदारी सरकार उठाएगा। फ्री एडमिशन होगा, फ्री स्कूटी मिलेगा, फ्री साइकिल मिलेगा, साथ में उनका अकाउंट में भी मैं हजार रुपया प्रति महीना दूंगा।
बहुत बड़ी बात कह रहे हैं आप।
हम we have announce this scheme. तो इसलिए and that money will go mainly to the Muslim girls. तो मैं मुसलमान समाज में एक जागरण कर रहा हूं कंटिन्यूअसली, नोइंग वेल कि कोई लोग मुझको खराब पाएगा। देखिए, चाइल्ड मैरिज बंद करो, ये शोभा नहीं देता है। अगर हिंदू में है, हिंदू में भी बंद होना चाहिए। दूसरा कि एक हस्बैंड का एक समय एक ही बीबी होना चाहिए, बिकॉज इट इट नहीं, कोई पर्सनल लॉ नहीं है।
तो पर्सनल लॉ का क्या होगा?
It it affect the dignity of the women. You you will be known as a दूसरा बीबी, तीसरा बीबी। It affect the dignity of the women. तो मैं हर मीटिंग में बोलता हूं कि मैं मां का कोख से जन्म लिया हूं, तो मां का सम्मान देना असम में ये मेरा जिम्मेदारी है। और 2026 सन का पहले मैं दो, both in regulatory and facilitating, मैं ऐसा नहीं कि खाली अरेस्ट कर रहा हूं, अरेस्ट साथ में सुविधाई, साथ में लोगों का साथ संवाद। मैंने दो एजेंडा उठा के रखा हूं कि असम में चाइल्ड मैरिज बंद हो जाए बाय 2026, साथ साथ में ये जो मल्टीपल मैरिज है ये बंद हो जाए। ये दो काम उसको करना है।
तो ये तो यूसीसी हुआ,
देखिए, it is a part of UCC. और मैं नहीं, हमने अभी फास्ट कदम उठाया, जो मुस्लिम रजिस्ट्रेशन एक्ट था उनको खत्म कर दिया, और अभी उत्तराखंड का हुआ है, उनमें भी कोई कोर्ट का चैलेंज है क्या है मैं देख रहा हूं, लेकिन मैंने मेरा सेंट्रल लीडरशिप से ये अनुमति लेके रखा हूं कि इन राइट टाइम हम असम में यूसीसी लाने में मैं कोई इश्यू नहीं है।
आप लागू करेंगे
We can bring UCC in a right time, और we can ban, we can enacted a law banning polygamy. Child marriage वाला तो मैंने कर दिया हूं ऑलरेडी, आई हैव डन कि अभी
तो यानी कि एक यूसीसी नहीं, आप एक एक करके प्रथाएं।
strategy can be all the, you can bring one UCC at one go, or you can demolish things bit by bit.
पब्लिक सवाल पूछना चाहती है और वहां एक स्टूडेंट का सवाल है। आपको लगता है कि ये जो मुस्लिम पर्सनल लॉज में चेंजेस हैं ये सही दिशा में स्टेप्स हैं?
सर, मेरा नाम जावेद है। मैं आपको एक सवाल करता हूँ कि आपको मीडिया जिस तरह से दिखाते हैं पोस्टर बॉय तरफ से और आपको एक एंटी मुस्लिम जैसा दिखाते हैं पूरी नेशनल मीडिया में, लेकिन मैं भी असम से हूँ और आप असम के मुसलमानों के लिए जिस तरह से काम कर रहे हैं, मैं खुद मुसलमान होकर भी प-, पसंद करता हूँ, लेकिन ये जो आपको मीडिया में दिखाते हैं कि आप एक, आ, पूरा एंटी मुस्लिम है, तो इस तरह से दिखा के जो गैप बनाते हैं मुसलमान और आपके बीच में, तो आप असम के पूरे मुसलमानों को वो गैप कैसे कम करेंगे?
देखिए, जो बेटा बोल रहा है ठीक ही बोल रहा है। हमारा जो काम है, मैंने बोला मदरसा बंद करो और आप उसका जगह में लोगों को डॉक्टर और इंजीनियर बनाओ। From Delhi it looks like a statement, लेकिन आपको जान के you will be very happy. अभी हमारा असम में मेडिकल कॉलेज में every year 300 to 350 Muslim boys and girls got admission. हमने हर जगह में, हर जिले में कॉलेज बनाया, सुविधा बढ़ाया। और असम में जो मैं कर रहा हूं उससे मुसलमान समाज का बहुत दूरगामी पॉजिटिव इंपैक्ट होगा। फिलहाल मैं सबको बोला हूं कि मुझको वोट का कोई लालच नहीं है और आप लोगों को एक चीफ मिनिस्टर मिला है जो बिना वोट का लालच आपके लिए काम कर रहे हैं। अभी हमारा 1 लाख सरकारी नौकरी हुआ असम में, 7-8 हजार मुसलमान बेटा बेटियों को नौकरी मिला। लेकिन हमारा यहाँ में समाज व्यवस्था ऐसा था कि बिना पैसा किसी को नौकरी नहीं मिलता था। पहला बार हिंदू को भी बिना पैसा नौकरी मिल रहा है, मुसलमान को भी बिना पैसा नौकरी मिल रहा है। People are getting admission in medical college, engineering colleges. तो इसीलिए मैं असम का हर मुसलमान इलाके में जाता हूं, मुझको तो ठीक ठाक सब लोग रिसेप्शन करता है, प्यार करता है, मोहब्बत करता है। मेरा असम में कोई इश्यू नहीं है। लेकिन मामा बुलाता है, दादा बुलाता है, है भी मामा में सबका, तो दादा भी हूं।
मामा बुलाते हैं,
सो ये तो हमारा प्यार का रिश्ता सल, सल, सला हुआ है, सलता रहेगा। लेकिन असम में मेरा कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, मुझको कोई मुसलमान एंटी मुस्लिम सोचता ही नहीं।
तो फिर धुबरी का धुबरी का चुनाव जीतना क्यों नहीं चाहते?
देखिए, धुबरी का चुनाव इज अ प्रॉब्लम। मैं अगर बोलो कि जीतना चाहता हूं, लेकिन मैं जीत पाऊंगा क्या? तो मैंने पॉलिटिक्स सीखा हूं which is real, which is practical. मैंने बोला हूं कि अभी धुबरी में चुनाव जीतने का मेरा सिचुएशन नहीं है, तो why should I put my resource there?
यानी कि प्रैक्टिकलिटी यह है कि मुसलमानों को वोट नहीं चाहिए।
नहीं, बाकी जगह नहीं। देखिए, असम में 3 मुसलमान लोगों का सीट है वेयर मुसलमान आर इन मेजोरिटी, नौगांव, करीमगंज, धुबरी।
I am saying that I have a chance of winning in Nagaon and Karimganj but not in Dhubri.
क्यों छोड़ रहे हैं? हंड्रेड परसेंट
छोड़ो ना, थोड़ा तो चाहिए ना, सब में दोस्ती बना रहना चाहिए।
कांग्रेस से भी?
कांग्रेस से भी, कांग्रेस का जो उम्मीदवार है वो तो ब्लू ब्लड वाला से मैं दूर रहता हूं।
राहुल गांधी से फिर दोस्ती क्यों नहीं कर लेते?
मेरा एक सिस्टम है, इसलिए हमारा रहन पहन खाना उना सिस्टम थोड़ा सा मेरा अलग है। मैं ब्लू ब्लड वाला से नहीं सकता हूं।
क्यों? वो लोग क्या अलग चीज खाते हैं?
कल्चरल प्रॉब्लम है, कल्चरल प्रॉब्लम है।
क्या कल्चरल प्रॉब्लम है, समझाइए तो सही।
देखिए, जो लोग सेल्फ मेड है उनसे बात करने का एक अलग अंदाज होता है। आपको जैसे you are a self made journalist, तो आपका साथ मैं जब बात करता हूं आई टॉक विथ रेस्पेक्ट कि ये सेल्फ मेड है। जो अगर आपका बेटा आपका ही कुर्सी में because she is your he is your son बैठ लेता है, तो मुझको हर बार आपका याद आते रहेगा। जब भी मैं वो, वो मुझको क्वेश्चन करेगा, मेरा याद उनका नहीं आएगा, मेरा याद नाविका जी का है, नाविका जी का आएगा।
तो राहुल गांधी को देख के किसका याद आता है?
पूरा गांधी का आते हैं, start starting from Motilal Nehru, Jawaharlal Nehru, Feroz Gandhi, किसका किसका याद आते हैं, कंफ्यूज हो जाते हूं मैं किसका साथ बात कर रहा हूं।
तो।